सब्सक्राइब करें ABP Ganga.
नमस्कार, ABP Ganga देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं प्राची पाराशर। बात करेंगे नोएडा के ट्रैफिक विवाद में हार्ट अटैक से हुई इंजीनियर की मौत। ABP Ganga ने इस खबर को प्रमुखता से दिखाया था और अब इस पूरे मामले में मृतक की रिपोर्ट से बड़ा खुलासा हुआ है। मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक मरने वाले युवक को पहले से कोई बीमारी नहीं थी, यहां तक कि जिस डायबिटीज का दावा नोएडा एसएसपी कर रहे थे वो भी मेडिकल रिपोर्ट में नहीं मिला। कुल मिलाकर मृतक गौरव मेडिकली पूरी तरह फिट था। वहीं पीड़ित परिवार पहले से पुलिस के दावों को खारिज करता रहा। ऐसे में कई बड़े सवाल नोएडा पुलिस की कार्यशैली को लेकर खड़े हो रहे हैं। सवाल यह है कि पुलिस की बदसलूकी पर नोएडा एसएसपी अपना बचाव कर रहे हैं। दूसरा सवाल कि आखिर एसएसपी वैभव बिना मेडिकल रिपोर्ट के मृतक के डायबिटीज होने का दावा किस आधार पर कर रहे थे। तीसरा सवाल, क्या नोएडा पुलिस इसी तरह काम करती है? चौथा सवाल ये कि अपनी जिम्मेदारियों से क्या नोएडा पुलिस भाग रही है? और आखिरी सवाल, क्या पुलिस की बदसलूकी से मौत के मामले में सरकार से इंसाफ मिलेगा? और बलराम पांडे ABP Ganga संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ। बलराम, अब जब ये बड़ा खुलासा हुआ है और मेडिकल रिपोर्ट में ये साफ हो गया है कि मेडिकली फिट थे मृतक, अब क्या कदम पुलिस की तरफ से उठाए जाएंगे? हालांकि लापरवाही और गैर जिम्मेदाराना बयान पुलिस की तरफ से पहले सामने आ चुका है।
देखिए प्राची, जिस तरीके से एसएसपी वैभव कृष्ण ने इस पूरे मामले में कहा था कि जो मृतक है गौरव, उसको डायबिटिक पेशेंट था वो और हार्ट अटैक से उसकी मौत हुई है। और सबसे बड़ी बात यह है कि एसएसपी वैभव कृष्ण लगातार आप देखिए उनका जो बयान आया है वो पुलिस जो कर्मी हैं उनको बचाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन परिजनों का यही कहना है कि ठीक है मामला गाजियाबाद का था या ग्रेटर नोएडा का था, सीमा विवाद में पुलिस को नहीं पड़ना चाहिए था। एक प्रोसीजर होता है जीरो एफआईआर का, तो ये जीरो एफआईआर दर्ज कर लेती नोएडा पुलिस और विवेचना करती।
हम्म।
अगर ये मामला गाजियाबाद का था तो गाजियाबाद को ट्रांसफर कर देती, लेकिन इन सारे मामलों में जिस तरीके से एसएसपी बचाव करते नजर आए हैं, एक सीनियर अधिकारी अगर पुलिसकर्मियों का बचाव करेगा, जिस तरीके से ये अभद्रता हुई है और एक व्यक्ति की जान गई, इस पर संवेदना जताने के बजाय अगर आप अपने कर्मचारियों का बचाव करेंगे तो कहीं ना कहीं ये जनहित में उचित नहीं है।
हम्म।
और शायद यही वजह है कि जो परिजन हैं वो अब इसकी गुहार लगा रहे हैं प्रशासन से और शासन से, सरकार से भी ये मांग कर रहे हैं कि जो दोषी पुलिसकर्मी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई हो। अब आप देखिए कि गाजियाबाद पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है अज्ञात के खिलाफ, छत्तीस घंटे से ज्यादा बीत चुके हैं।
हम्म।
सबको पता है कि जब पुलिस की ड्यूटी लगती है तो वहां पर जो मौजूद होते हैं पुलिसकर्मी, उनका एक शेड्यूल होता है और सारा डाटा होता है पुलिस के पास कि किसकी ड्यूटी कहाँ लगाई गई है।
जी।
छत्तीस घंटे से ज्यादा हो गया है। अगर आपको लगता है कि कहीं से संदेह है कि ये हो सकता है या नहीं हो सकता है तो उसकी शनाख्त परेड करा सकते हैं। आप उनके पिता को बुला लेते हैं कि देख लीजिए ये छह लोग कर्मचारी वहां पर पुलिसकर्मी वहां पर मुस्तैद थे, वहां पर ड्यूटी लगी थी, इसमें से कौन था जिसने आपके साथ अभद्रता की और आपके बेटे की जान गई है।
हम्म।
तो कोई प्रोसीजर नहीं हुआ, एफआईआर दर्ज करके एक तरीके से ये लग रहा है कि गाजियाबाद पुलिस ने सिर्फ खाना पूरी की है, खाना पूर्ति के साथ साथ और कोई कार्रवाई नहीं कर रही है, नहीं तो 36 घंटे।
बिल्कुल बलराम, बिल्कुल पुलिस की कार्यशैली पर सवाल खड़े होना लाजमी है, क्योंकि एक के बाद एक जिस तरीके से इस पूरे प्रकरण में लापरवाही सामने आ रही है उसके बाद सवाल खड़े जरूर हो रहे हैं। बहुत शुक्रिया बलराम आपका तमाम जानकारी के लिए। तो तमाम सवाल नोएडा पुलिस पर खड़े हो रहे हैं और आइए अब आपको ये बताते हैं कि इंजीनियर के हार्ट अटैक से हुई मौत पर नोएडा के एसएसपी वैभव कृष्ण ने क्या बयान दिया था, उन्होंने कैसे इंजीनियर को डायबिटिक बता दिया था और इस मामले में कार्रवाई करने के खिलाफ खुद ही पल्ला झाड़ लिया था।
इसकी थोरो इंक्वायरी कराई गई है तो पता ये लगा जो डॉक्टर ने बताया है कि जो जिनकी डेथ हुई है वो डायबिटिक थे और ऐसी बात कोई नहीं आई है कि पुलिस के द्वारा कोई उसमें दुर्व्यवहार किया गया हो या और कोई बात हो, वो डायबिटिक थे और हार्ट अटैक से डेथ हुई है। ये जो इंसिडेंट है ये जनपद गाजियाबाद की है, नोएडा की नहीं है। सीआईएसएफ कट पे इस तरीके की हार्ट अटैक उन्हें पड़ा और उसमें डेथ हो गई। हम लोगों ने गाजियाबाद पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया है और इसमें प्राइमा फेसाई पुलिस की कोई गलती भी नहीं है, ये चूँकि पेशेंट थे और इनकी उसमें डेथ हो गई।
तो सुना आपने कि किस तरह एसएसपी का झूठ अब सामने आ चुका है, क्योंकि मेडिकल रिपोर्ट में साफ कहा गया है कि मृतक इंजीनियर को पहले इस तरह की कोई बीमारी नहीं थी, जिससे एसएसपी के बयान पर सवाल खड़े होते हैं। उधर पीड़ित परिवार ने भी पुलिस के बयान को खारिज किया और ABP Ganga को प्रमुखता से खबर दिखाने पर चैनल की तारीफ की। इंजीनियर के परिवार से बात की ABP Ganga संवाददाता बलराम पांडे ने।
ट्रैफिक विवाद में 8 सितंबर को गौरव शर्मा की मौत हो गई थी, जिसके बाद परिजन शोक में थे, लेकिन परिजनों ने कल गाजियाबाद पुलिस को लिखित में शिकायत दी है और पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है। और इस पूरी मुहिम में ABP Ganga जो है बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया और परिजनों की बात प्रमुखता से रखी है। हमारे साथ उनके भाई हैं जो गौरव के साथ रहे हैं एक दोस्त की तरीके। हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार गौरव का नेचर कैसा था, क्या वो डायबिटिक पेशेंट थे, क्या उन्हें और कोई भी बीमारियां थीं? क्या नाम आपका?
मेरा नाम सोनू पाठक है। मेरी बुआ जी का लड़का था गौरव, मेरे छोटे भाई की तरह था। सबसे पहले तो मैं आपके चैनल का धन्यवाद देना चाहता हूँ। जिस वक्त हमारा प्रशासन ने किसी ने भी हमारा साथ नहीं दिया, सबसे पहले आपका चैनल हमारे साथ आया, उसके लिए वाकई आप लोग बधाई के पात्र हैं। और दूसरी बात ये, जब गौरव के बारे में जैसे कि एक बहुत बड़े ज़िले के मालिक के जो पुलिस महकमे का जो मालिक होता है कप्तान, उनका सबसे पहले आपका स्टेटमेंट ये आया कि गौरव आपका डायबिटिक था, लेकिन जो उनका स्टेटमेंट आया वो विद इन आपका क्या नाम है ट्वेल्व बारह घंटे के बाद उनका स्टेटमेंट है। जब तक उन्हें ये नहीं पता कि गौरव को डायबिटिक है या नहीं है, ये तो हम लोगों ने उसके बाद दूसरा जो स्टेटमेंट आपका आया जिससे हमें बहुत ज़्यादा हमें हमें बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस हो रही है। हमें ये महसूस हो रहा है कि एक पुलिस जो हम आम आदमी की रक्षा के लिए है वो लोगों को बिल्कुल डिस्टर्ब कर रही है, हम बहुत ज़्यादा उससे डिस्टर्ब हुए। और दूसरा स्टेटमेंट आपका कल आज मैंने क्या नाम है मॉर्निंग में जो पेपर पढ़ा, एसपी ट्रैफिक जो आपके गाजियाबाद है, हमारे फाइल करने के बाद उनका ये आया है कि गौरव के फादर आपके मेरे फूफा जी आपका गाड़ी चला रहे थे और गौरव गाड़ी नहीं चला रहा था और उन्होंने सीट बेल्ट नहीं पहन रखी थी। तो मेरा बड़ा उनसे विनम्रपूर्वक उनसे मेरा अनुरोध है कि हमारे घर से लेकर और आपका जिस जगह आपका स्पॉट हुआ वहाँ तक कम से कम आपका एक दर्जन कैमरे ट्रैफिक पुलिस ने लगा रखे हैं। वो अपने कैमरे को, कैमरे की रिकॉर्डिंग देखें, ये देखें कि गाड़ी को चला कौन रहा था, सीट बेल्ट पहन रखी थी या हमने नहीं पहन रखी थी। तो उस चीज़ का प्रमाण तो खुद उनके पास है। वो सिर्फ खाली पदभ्रष्ट कर रहे हैं, यही नहीं पता पड़ रहा है कि स्टेटमेंट एक जिम्मेदार पद पर बैठने के बाद अगर कोई भी अधिकारी इस तरीके का स्टेटमेंट देता है तो वाकई वो बड़ा ही शर्मनाक है।
एक और सवाल निकल के आ रहा है कि ट्रैफिक रूल कहीं ना कहीं वायलेंस किया गया है, जिसकी वजह से ट्रैफिक पुलिस ने रोकने की कोशिश की होगी। तो क्या आप उस समय मौजूद थे गाड़ी में? क्या वाकई गौरव ने ट्रैफिक रूल को तोड़ा था या सीट बेल्ट लगाई थी या डॉक्यूमेंट्स पूरे नहीं थे?
गाड़ी गौरव चला रहा था, मैं साइड में बैठा था, हमने दोनों ने सीट बेल्ट लगा रखी थी। जो ये ट्रैफिक पुलिस, ट्रैफिक एसएसपी का जो बयान आता है कि गाड़ी मैं चला रहा था, गौरव नहीं चला रहा था, ये बिल्कुल गलत बात है।
ये परिजन हैं, इनका कहना है कि 24 घंटे से ज़्यादा वक्त हो चुका है एफआईआर दर्ज किए हुए, लेकिन पुलिस ने ना अभी तक परिजन से संपर्क किया है और इनकी जो गाड़ी थी उसको भी थाने में खड़ी कराई है ताकि टेक्निकल मुआयना हो सके। लेकिन परिजनों का यही कहना है कि इन्हें न्याय दिया जाए और इनके साथ इंसाफ हो और जो दोषी पुलिसकर्मी हैं उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई हो ताकि भविष्य में कोई दूसरे के साथ ऐसी घटना न हो सके और कोई दूसरा बाप मूलचंद न बन सके। नोएडा से बलराम पांडे, ABP Ganga.
सबसे पहले खबरें पाने के लिए ABP Ganga को यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए। फेसबुक पेज है www.facebook.com/abpganga। Twitter पर भी फॉलो कीजिए। हमारा ट्विटर हैंडल है twitter.com/abpganga।